Hello everyone, welcome again, welcome to my YouTube channel utug education. Myself Aman. तो देखिए आज की इस वीडियो के अंदर अपने करने वाले हैं chapter assessment of chapter fourteen. तो इससे पहले वाले वीडियो के अंदर जितने भी रिलेटेड क्वेश्चन थे, मेंटल मैथ्स थे, अपने कंप्लीट कर चुके हैं। तो इस वीडियो के बाद आपके chapter फोर्टीन के अंदर कोई भी क्वेश्चन नहीं रह जाएगा। इसके अलावा भी अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर लिखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। तो यहाँ पर देखिए क्या है, फिल इन the blanks है, आपको क्वेश्चन को सोल्व करके यहाँ पर वैल्यू पुट करनी है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन की। One eighth of a hectare, it means one eighth का मतलब one by eight of one hectare is equal to metre square में आपसे पूछ रहा है। और आपको क्या पता है, one hectare is equal to ten thousand metre square, और आपको फाइंड करना है वन एट्थ इसका, तो टेन थाउजेंड इसका क्या करना है वन एट्थ। तो वन एट्थ मतलब इसको डिवाइड करना है, तो डिवाइड कर देते हैं। देखिए टेन थाउजेंड में एट का एट वन जा एट, माइनस करने पर आया टू, ऊपर से है जीरो, एट टू जा सिक्सटीन, माइनस करने पर फोर, ऊपर से अगेन जीरो, फाइव जा फोर्टी, फोर्टी एंड जीरो ऊपर हम ले गए, तो one hundred one thousand two hundred fifty is your answer for question number one part one. तो यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, one thousand two hundred fifty metre square. Next देखिए, the distance round a circular region is called its circumference. क्या होती है, सर्कमफेरेंस होती है। थर्ड देखिए, the base of a triangle. तो देखिए इसको अपने थोड़ा सोल्व करना पड़ेगा क्वेश्चन नंबर थ्री को। The base, let let the base, previous base आपका क्या था, मैंने बी मान लिया, हाइट को मैंने क्या मान लिया, एच मान लिया, ठीक है। और आपको पता है एरिया क्या होता है, area of triangle is equal to one by two base into height, ठीक है। तो क्या बोल रहा है, base of triangle is doubled, मतलब बेस को हमने क्या कर लिया, टू बी कर लिया। हाइट, उसके बाद क्या बोल रहा है, हाइट is half, मतलब हाइट को आधा कर दिया, मतलब वन बाय टू कर दिया उसका। तो यहां पर क्या बोल रहा है, then it's area. तो एरिया क्या हो जाएगा, देखिए पहले अगर अपने बात करें, ये क्या आ रहा था, बी एच बाई टू, ठीक है। अब नेक्स्ट इस वाले का एरिया फाइंड करते हैं, एरिया बाय न्यू टर्म्स, तो वन बाय टू बेस की जगह हमको क्या लिखना है, टू बेस, और हाइट की जगह एच बाई टू। तो टू से two cancel, again B H by two आ गया, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका, इक्वल हो गया, सेम रहेगा, चेंज नहीं होगा। नेक्स्ट देखिए, the adjacent sides of a parallelogram is ten centimetre and eight centimetre, ठीक है। अब यहां पर अगर अपने बात करें एडजेसेंट साइड्स की, ये कौन सी होती हैं, देखिए ये आपका क्या हो गया, एक पैरेललोग्राम, ठीक है। अब ये क्या बोल रहा है, ये तो हो गई आपकी एट सेंटीमीटर, ये हो गई आपकी टेन सेंटीमीटर। उसके बाद देखिए, if the perpendicular distance between the smaller side is six centimetre. अब स्मॉलर साइड मतलब देखिए एट और टेन में स्मॉलर कौन सी है, एट है, और ये भी आपकी क्या रहेगी एट सेंटीमीटर, और ये आपकी क्या हो जाएगी टेन सेंटीमीटर। तो ये जो परपेंडिकुलर है आपका, ये जो डिस्टेंस है ये आपकी क्या गिवन है आपको सिक्स सेंटीमीटर। उसके बाद देखिए the distance between the greater side, the distance between the greater side मतलब आपको क्या फाइंड करना है, ये फाइंड करना है आपको, this one, इसको अपने क्या मान लेते हैं, एक्स मान लेते हैं, ठीक है। तो आपको क्या पता है दोनों केस के अंदर चाहे आप यहां से फाइंड कीजिए चाहे यहां से फाइंड कीजिए, एरिया आपका सेम रहेगा। तो area of parallelogram is equal to क्या होता है, बेस इनटू एल्टीट्यूड या फिर हाइट, ठीक है। तो यहां पर आपका जो बेस है वो क्या है, यहां पर देखिए एट, एल्टीट्यूड है आपके पास सिक्स, और अकॉर्डिंग टू this यहां पर देखिए क्या है टेन इंटू एक्स। तो यहां से देखिए क्या हो जाएगा eight into six forty eight, और ये हो जाएगा टेन इंटू एक्स। यहां से देखिए टेन जाएगा डिवाइड में, तो x is equal to forty eight by ten and x is equal to आपके पास क्या आ जाएगा फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर। तो यहाँ पर देखिए फोर्थ का आंसर आपके पास क्या है फोर पॉइंट एट। तो आप सोचेंगे देखिए फिल इन the blanks है लेकिन इसका सोल्यूशन कितना बड़ा हो रहा है। तो इसका यही chapter assessment है कि आप उससे समझ क्या पाए, आपके चैप्टर से आपने क्या नॉलेज गेन की, उसको आप सोल्व कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन को आपको कभी भी नहीं देखना कि ट्रू एंड फॉल्स है या फिल इन the blanks है, क्वेश्चन की लैंग्वेज भी पढ़िए, क्वेश्चन को सोल्व कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए area of circular ring with outer and inner radius R two and R one is, ठीक है। अब ये क्या बोलना चाह रहा है, देखिए ऐसा कुछ सर्कल होता था, ठीक है। ये जो रिंग है इसका एरिया कैसे फाइंड करते हैं, ठीक है, क्या होता है pi R two square minus R one square, where R two is the outer circle radius, मतलब ये जो आउटर बड़ा वाला है इसकी रेडियस जो है हमारे पास क्या है, ये हमारे पास है are to, ठीक है, और जो इनर की है ये हमारे पास क्या है are one. I hope आपको ये सभी क्वेश्चंस क्लियर होंगे। नेक्स्ट देखिए अपने करते हैं क्वेश्चन नंबर टू, ये है आपका true and false. The area of a right angle triangle is ninety centimetre square. The two sides containing the right angles are fifteen and six centimetre, ठीक है। मतलब देखिए क्या बोलना चल रहा है, ये हो गया आपका राइट एंगल ट्रायंगल। अब जो एंगल जो कंटेन कर रही है वो दो साइड, एक तो है आपकी फिफ्टीन और एक सिक्स, ठीक है। ये होता है बेस और ये होता है एल्टीट्यूड। और एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, Area of triangle is equal to one by two base into height. तो वन बाय टू बेस है आपका सिक्स, हाइट है आपका फिफ्टीन, टू थ्री जा six, three into fifteen forty five centimetre square. जहां पर आपको क्या बता रहा है नाइन्टी सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आपका क्या हो गया फॉल्स। नेक्स्ट देखिए the circumference of a quadrant of the circle. अब मैं बात करूं सर्कल की, ये हो गया आपका सर्कल, ठीक है, ये हो गया सर्कल का हाफ, और ये ये जो पार्ट है आपको जो शेडेड करके दिखा रहा हूं इसे हम क्या बोलते हैं क्वाड्रेंट, ठीक है। और क्वाड्रेंट के लिए देखिए अगर मैं बात करूं सरकमफेरेंस ऑफ ए सर्कल क्या होती है टू पाई are. और अगर अपने बात करें हाफ सर्कल की, देखिए सेमी सर्कल की, तो ये हो जाता है कुछ मतलब two pi r divide by two plus circumference क्या होती है डिस्टेंस ऑफ आउटर बाउंड्री, ठीक है। तो ये तो हो गया सिर्फ इसका, और ये क्या है यहाँ पर आपके पास टू are है, तो ये हो गया टू are, ये तो हो गया सेमी सर्कल के लिए। लेकिन यहीं पर अगर हम इस क्वाड्रेंट को कट कर देंगे तो ये देखिए टू से टू कैंसिल हो गया, बचा पाई आर. तो pi r divide by two plus यहाँ पर भी देखिए ये आर है और ये आर है टू are, तो ये हो जाता है आपके पास। तो यहाँ पर क्या ये है, यही है, तो ये आपका क्या हो जाएगा ट्रू हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए third, the ratio of areas of two circles, ठीक है, क्या है आपके पास four ratio twenty five if the ratio of radius, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर क्या है आपका, क्वेश्चन नंबर थ्री, ये टू का था, क्वेश्चन नंबर थ्री। तो यहां पर radius r one ratio r two आपके पास क्या है two ratio five, two ratio five, ठीक है। अब अगर अपने बात करें एरिया की, तो area A one ratio A two क्या होता है pi r one square ratio pi r two square. Pi से हो गया पाई कैंसिल, तो यहां पर देखिए आर वन है आपके पास टू, टू का स्क्वायर फोर, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पर एरियाज का रेशियो क्या हो गया फोर रेशियो ट्वेंटी फाइव, तो ये भी आपका क्या हो गया ट्रू। नेक्स्ट देखिए question number four, ten centimetre square is equal to hundred millimetre square. देखिए one centimetre square is equal to क्या होता है आपके पास, सॉरी वन सेंटीमीटर आपके पास क्या होता है टेन मिलीमीटर। तो यहां पर आपसे पूछा है टेन सेंटीमीटर स्क्वायर, ध्यान रखना है आपको सेंटीमीटर नहीं पूछा, सेंटीमीटर स्क्वायर पूछा है। तो यहां पर टेन सेंटीमीटर की अगर अपने बात करें तो ये आपके पास हो जाएगा हंड्रेड एम एम, ठीक है। और टेन सेंटीमीटर स्क्वायर मतलब इंटू टेन, ठीक है। तो यहां से आपका क्या हो जाएगा वन थाउजेंड मिलीमीटर स्क्वायर होना चाहिए, लेकिन यहां पर आपके पास क्या हो रहा है हंड्रेड, तो ये आपका क्या हो जाएगा false. And question number five देखिए, if each side of a rhombus is fourteen centimetre and area is ninety eight, ठीक है, then altitude is this. देखते हैं, देखिए एरिया आपको गिवन है नाइन्टी एट, एक आपको ईच साइड गिवन है फोर्टीन और एल्टीट्यूड आपको गिवन है, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास क्या हो जाता है, बेस इंटू हाइट, ठीक है। तो यहाँ पर बेस है आपके पास फोर्टीन, हाइट आपको फाइंड करनी है, एरिया आपको गिवन है। तो h is equal to ninety eight divide by fourteen. तो ये आपका देखिए क्या हो जाता है, फोर्टीन से जब आप डिवाइड करते हैं देखिए सेवन टाइम्स, तो यहाँ पर आपकी जो हाइट है वो क्या आनी चाहिए सेवन, लेकिन ये क्या बता रहा है फोर्टीन, तो ये आपका क्या हो गया फॉल्स। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर थ्री। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन को जैसे जैसी लैंग्वेज आपको गिवन है आप उस क्वेश्चन को सोल्व करते जाइए, क्वेश्चन में प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। The length of a rectangular plot is one point five times of the breadth, ठीक है। मान लीजिए let the length L मान ली और जो आपको ब्रेथ गिवन है वो मैंने क्या मान ली, बी मान ली। अब अकॉर्डिंग टू the question यहां पर आपको गिवन है length is equal to one point five of breadth, ठीक है। अब यहां पर क्या गिवन है, twenty percent of its perimeter is twenty metre, ठीक है। Twenty percent of plot perimeter is equal to twenty metre, ठीक है। तो वन परसेंट क्या हो जाएगा ट्वेंटी डिवाइड बाय ट्वेंटी, और हंड्रेड परसेंट क्या हो जाएगा twenty divide by twenty multiply by hundred which is equal to hundred metres, ठीक है। The area of plot, आपको एरिया फाइंड करना है, ठीक है। अब यहां पर आपके पास आ गया perimeter, perimeter of plot is equal to hundred. तो अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला क्या होता है, two into length plus breadth is equal to hundred. और अभी हमने फाइंड किया length is equal to one point five of the breadth है, तो यहां पर हम लिख देते हैं two into L plus, sorry L की जगह हम फाइव लिख देते हैं ब्रिथ का, तो one point five B plus B is equal to hundred. तो यहां से देखिए two into two point five B is equal to hundred, two point five into two ये हो गया आपके five B is equal to hundred and five B is equal to hundred divide by five, तो बी आपके पास क्या हो गया ट्वेंटी।
twenty metres. Breadth आपके पास आ गई ट्वेंटी मीटर्स, तो लेंथ आप फाइंड कर सकते हैं one point five of breadth, तो one point five into twenty ये आपके पास हो गया थर्टी मीटर। लेंथ आपके पास आ गई, ब्रिथ आपके पास आ गई, एरिया आपको पता है क्या होता है, area is equal to length into breadth. Length आपके पास थर्टी, ब्रिथ आपके पास twenty, two into three six, six hundred metre square is your answer for question number three, और ये आपका option C is your correct answer. Next देखिए students question number four, the area of rhombus is ninety eight, ठीक है, एरिया आपको गिवन है कितना, ninety eight centimetre square. Perimeter आपको गिवन है फोर्टी एट, ठीक है, सॉरी ट्वेंटी एट। तो यहां पर देखिए क्या होता है, perimeter of rhombus four into side होता है which is equal to twenty eight. तो यहां पर देखिए क्या हो जाएगा, side is equal to twenty eight by four, it means seven, ठीक है। तो इसकी जो साइड आ गई वो क्या आ गई, सेवन सेंटीमीटर। तो यहां से देखिए एल्टीट्यूड आपको फाइंड करना है। अगेन एरिया क्या होता है, area is equal to base या फिर side multiply by altitude is equal to ninety eight. तो यहां से एल्टीट्यूड आ जाएगा आपके पास ninety eight divide by base जो आपने फाइंड किया सेवन, तो altitude is equal to seven से ये गया देखिए फोर्टीन टाइम्स, और B is your correct answer. तो fourteen centimetre is the correct answer for question number four students. Next देखिए question number five, a circular wire of radius forty two centimetre is bent. देखिए सर्कल है, रेडियस है आपके पास कितनी, forty two centimetre, is bent into a rectangular form, ये रेक्टेंगुलर फॉर्म में बेंट कर दी गई। तो यहाँ पर इनका रेशियो आपको गिवन है लेंथ और ब्रिथ का, लेंथ रेशियो ब्रिथ आपके पास है six ratio five. The smaller side of the rectangle, smaller आपके पास दिख रहा है फाइव है, तो यहाँ पर हम इसको सपोज कर देंगे length of the, let the length six x and आप ब्रिथ मान लीजिए फाइव एक्स, ठीक है। तो यहां से देखिए अगर अपने बात करें perimeter of circular field is equal to perimeter of rectangle.
क्या हो रहा है यहाँ पर देखिए, यही तार थी जिससे सर्कल बनाया था, इसी से हमने क्या बना दिया, कन्वर्ट करके एक रेक्टेंगल बना दिया। तो जो length length of the boundary क्या होती है, वो इसी की लेंथ होती है ना, तो ये लेंथ हमेशा क्या रहेगी, इक्वल रहेगी। तो अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला क्या होता है यहाँ पर टू पाई are, और यहाँ पर क्या होता है two into length plus breadth. तो यहाँ पर देखिए टू इंटू पाई की value twenty two by seven, r हमें गिवन है फोर्टी टू, और टू इंटू लेंथ आपके पास देखिए सिक्स एक्स जो हमने सपोज की थी, six x plus five x. बस अब इसको सोल्व करना है, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए तो यहां से देखिए सेवन वन जा सेवन, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, और यहां से देखिए टू इंटू ट्वेंटी टू हो गया आपके पास forty four into six is equal to two into six plus five eleven x. तो यहां से देखिए two into eleven twenty two, और यहां से ये जाएगा डिवाइड में, तो x is equal to forty four into six divide by twenty two, ये गया आपके पास टू टाइम्स, और x आपके पास कितना आ गया ट्वेल्व, x twelve आ गया। तो यहाँ से आप रेक्टेंगल की लेंथ फाइंड कर सकते हैं। लेंथ फाइंड करनी है या ब्रेड्थ फाइंड करनी है, स्मॉलर साइड, स्मॉलर साइड आपके पास फाइव एक्स है, मतलब five into twelve it means sixty centimetre is your answer. So option D is the correct answer for question number five students. Next देखिए students question number six, if the circumference and the area of a circle are numerically equal then the diameter is equal to. ठीक है, अपने फाइंड कर देते हैं। देखिए circumference is equal to area, ये आपको क्वेश्चन में गिवन है। सरकमफेरेंस है टू पाई are, area होता है आपके पास पाई आर स्क्वायर, पाई से तो पाई कैंसिल हो गया, देखिए डिवाइड में जाएगा। और यहां से देखिए, अब अगर आप ऐसा समझ नहीं पा रहे तो क्या करेंगे, यहां से देखिए तो आर स्क्वायर, are square का मतलब क्या होता है, are into are, तो ये हम भेज देंगे डिवाइड में। देखिए यहां से क्या हो जाएगा आपके पास two pi r is equal to pi r into r. ठीक है, ये पाई आर को मैं डिवाइड में भेज देता हूं। So r is equal to two pi r divide by pi r, ये पाई आर से पाई आर कैंसिल हो गया, और यहां पर देखिए आर की वैल्यू आपके पास क्या आ गई टू। ठीक है, और आपको पता है रिलेशन are और डी के अंदर d is equal to two r होता है, मतलब डी क्या है यहाँ पर, डी रिप्रेजेंट करता है डायमीटर को, तो d is equal to two r होता है, तो यहाँ पर आर की वैल्यू टू है, पुट कर देते हैं, टू इंटू टू फोर। ठीक है, तो four is your answer which is option D. So option D is your correct answer. Next देखिए students question number seven, the area of a rectangular lawn is five by sixteen hectare. ठीक है, बेस एंड the height, जो बेस रेशियो हाइट है आपके पास क्या है one ratio five. So let the base is equal to one x and height is equal to five x, ठीक है। उसके बाद देखिए आपको गिवन है एरिया। सो एरिया क्या होता है रेक्टेंगुलर लेंथ का, बेस इंटू हाइट या फिर लेंथ इंटू ब्रिज, जो भी आप कहें। तो यहाँ पर देखिए one x into five x, तो ये आपके पास हो गया five x square which is equal to five by sixteen hectare, ठीक है। यूनिट का आपको ध्यान रखना है। देखिए आपको क्वेश्चन के अंदर यूनिट गिवन है किसमें, हेक्टेयर में, और लेकिन ऑप्शंस के अंदर गिवन है आपको मीटर्स के अंदर। तो यहाँ पर देखिए x square is equal to five by sixteen and multiply by one by five, ये फाइव मल्टीप्लाई करते जाके डिवाइड में चला गया। और हेक्टेयर्स आपको पता है one hectare is equal to ten thousand metre square होता है, ये मीटर स्क्वायर में आपका कन्वर्ट हो गया, ठीक है। तो यहां से देखिए फाइव से फाइव कैंसिल हो गया। उसके बाद देखिए अगर अपने बात करें सिक्सटीन से इसको अपने कट करते हैं, देखिए सिक्सटीन से जब हम कट करेंगे तो यहाँ पर देखिए सिक्सटीन सिक्स आपको क्या होता है नाइन्टी सिक्स, तो माइनस करने पर four zero forty, sixteen two जा थर्टी टू। देखिए डिवाइड करके दिखा देता हूँ मैं आपको, कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होनी चाहिए। सिक्सटीन सिक्स जा नाइन्टी सिक्स, माइनस करने पर फोर, ऊपर से आया जीरो फोर्टी, टू जा होता है आपके पास थर्टी टू, एट, ऊपर से आया जीरो, फाइव जा क्या होता है एटी, तो सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव आपके पास आ गया, which is equal to x square, ठीक है। और हमें वैल्यू किसकी चाहिए, x की चाहिए। अब यहां पर आपको क्या करना पड़ेगा, taking square root, square root आपको यहां पर लेना पड़ेगा। स्क्वायर रूट आप प्राइम फैक्टराइजेशन से कर सकते हैं, लॉन्ग डिवीजन से कर सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे। तो यहां से x आपके पास क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव मीटर हो जाएगा। x twenty five metres हो गया। और अब देखिए क्वेश्चन में फाइंड क्या करना था आपको, find the height of the lawn. Height यहाँ पर आपके पास क्या है, फाइव एक्स है। तो यहाँ पर देखिए five into twenty five is equal to one hundred twenty five metre is your answer. Option D is the correct answer for question number seven students. Next देखिए question number eight, find the length of a lane five metre wide. देखिए ये मान लीजिए एक लेन है जिसकी जो विड्थ है ये क्या है, फाइव मीटर है, ठीक है। Covered by fifty thousand bricks, मतलब इसमें छोटी छोटी ब्रिक्स लगी हैं, कितनी, फिफ्टी थाउजेंड, जिसकी साइज क्या है इतनी। तो यहां से आपको क्या फाइंड करना है, इसकी लेंथ फाइंड करनी है, ठीक है। अब यहां पर देखिए अगर इन पूरी ब्रिक्स से अगर ये कवर हो जाता है तो इस एक ब्रिक का एरिया, देखिए ये एक ब्रिक का जो एरिया है इसको मैं अगर फिफ्टी थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये टोटल जो लेन है इसका एरिया आ जाएगा हमारे पास, ठीक है।
इस टोटल लेन का एरिया हमारे पास आ जाएगा। अब टोटल लेन का एरिया आ गया तो उस एरिया को जब मैं विड्थ से डिवाइड करूंगा तो मेरे पास लेंथ आ जाएगी, सिंपल सा फंडा है। तो यहाँ से सबसे पहले तो हम फाइंड करते हैं area of the lane, area of the lane. तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, number of bricks multiply by area of one brick. तो नंबर ऑफ ब्रिक्स हैं आपके पास फिफ्टी थाउजेंड और यहाँ पर area of one bricks twenty two into fifteen. तो ये सेंटीमीटर में है, मीटर में कन्वर्ट करने के लिए आपको डिवाइड करना पड़ेगा। देखिए centimetre into centimetre centimetre square, एक मीटर में देखिए one metre is equal to hundred centimetre होता है, तो one metre square is equal to क्या हो जाएगा, टेन थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर हम पुट कर देते हैं, टेन थाउजेंड से हमें डिवाइड करना पड़ेगा तो ये मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा, मीटर स्क्वायर में। तो यहाँ पर देखिए वन टू थ्री फोर, ये फोर जीरो से ये फोर जीरो कैंसिल हो गए। तो अब यहाँ पर देखिए इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं हम, <clears throat> sorry twenty two into five कर देते हैं। देखिए ये होता है आपके पास one hundred ten multiply by fifty, one thousand six hundred fifty metre square. अब ये तो आ गया एरिया, और हमें क्या पता है area of lane which is equal to length into breadth. Breadth आपको गिवन है तो length is equal to sixteen fifty divide by breadth, और ब्रिथ आपके पास है कितनी, फाइव। तो फाइव से डिवाइड करते हैं, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, अगेन फाइव थ्री जा फिफ्टीन एंड जीरो, ये आपके पास क्या आ गया length three hundred thirty metres. देखिए अगर समझ में नहीं आया मैं दोबारा बताता हूँ जल्दी से। क्या किया, ये टोटल लेंथ थी, ब्रिथ आपको गिवन थी। अब क्या बोल रहा है कि टोटल जो लेन है वो फिफ्टी थाउजेंड ब्रिक से कवर होती है, ठीक है। मान लीजिए इतनी छोटी छोटी ब्रिक लग रही है और कवर हो रही है। अब आपको गिवन है एक ब्रिक का एरिया, अगर मैं टोटल फिफ्टी थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो टोटल लेन का एरिया आ जाएगा क्योंकि ये कवर हो रही है, और टोटल लेन का एरिया आ गया हमारे पास, ब्रिथ हमारे पास गिवन है तो ब्रिथ से डिवाइड करने पर हमारे पास क्या आ जाएगी, लेंथ आ जाएगी। So three hundred thirty is your answer for question number eight. Next देखिए students question number nine, a circular garden has a radius of forty two metres. देखिए ये सर्कुलर गार्डन है, जिसकी रेडियस है हमारे पास क्या है, forty two metres. Seven metre wide road है इसके चारों तरफ कुछ ऐसी, ठीक है। ये जो आपके पास क्या है, ये जो सेवन मीटर वाइड है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, find the cost of constructing the road. आपको ये जो रोड है, ये जो आपको आउटर एरिया दिख रहा है, अब देखिए इस एरिया को अगर मैं इस पर रेट पर मीटर स्क्वायर से मल्टीप्लाई करूंगा तो आपकी कॉस्ट आ जाएगी। तो यहां पर देखिए क्या करेंगे, सबसे पहले तो फाइंड करते हैं एरिया ऑफ the road, क्या हो जाएगा, pi R two square minus R one square, where R two is the radius of outer circle and R one is the radius of inner circle, ठीक है, R one is the radius of inner circle. तो यहां से देखिए इनर सर्कल की रेडियस आपको गिवन है फोर्टी टू और आउटर रेडियस क्या हो जाएगी, forty two plus seven, it means forty nine metres, ठीक है। तो यहां पर हम पुट कर देते हैं, पाई की वैल्यू पुट करते हैं twenty two by seven, forty nine square minus forty two square. तो यहाँ पर देखिए आप आइडेंटिटी लगा सकते हैं जो कि आपने चैप्टर फाइव के अंदर सीखी हुई है। क्या होती है, A square minus B square is equal to A plus B and A minus B. तो यहाँ पर हम आइडेंटिटी का यूज कर सकते हैं, नहीं तो आप फोर्टी नाइन का स्क्वायर लिखें, फोर्टी टू का स्क्वायर लिखें, माइनस करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए क्या है, forty nine plus forty two multiply by forty nine minus forty two. तो यहाँ पर देखिए twenty two by seven add करने पर देखिए ये आ जाएगा one carry one ninety one, ठीक है। और यहाँ पर आपके पास आ जाएगा सेवन, सेवन वन जा सेवन, और फाइनली आपके बचा twenty two into ninety one. Multiply कर देते हैं, देखिए क्या आ गया आपके पास टू थाउजेंड टू, यूनिट देख लेते हैं मीटर स्क्वायर। अब ये क्या आ गया, area of the road, area of the road, ठीक है। अब आपको फाइंड क्या करना था, आपको फाइंड करना था find the cost of constructing road. अब यहां पर देखिए कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन, is equal to, देखिए एक मीटर स्क्वायर की आपके पास वैल्यू है फिफ्टीन रुपीज, तो टू थाउजेंड टू की क्या हो जाएगी, fifteen into two thousand two. Multiply करते हैं, देखिए आपके पास आ जाएगा, देखिए मल्टीप्लाई कर देते हैं टू थाउजेंड टू को फिफ्टीन से, thirty thousand thirty rupees, thirty thousand thirty is your answer for question number nine students. ठीक है, सिंपली आपको गार्डन का गिवन था सर्कुलर, आपको आउटर रोड दे दी, इस रोड इस रोड का हमने क्या फाइंड कर लिया, एरिया फाइंड कर लिया। तो एरिया फाइंड करने के बाद उसको हमने कॉस्ट से मल्टीप्लाई कर दिया पर मीटर स्क्वायर की, तो हमारे पास टोटल कॉस्ट आपके पास आ गई। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर टेन। तो स्टूडेंट्स ये आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, साथ ही आपके chapter assessment chapter fourteen का लास्ट क्वेश्चन है। इसके बाद आपके chapter फोर्टीन के अंदर कोई भी क्वेश्चन बाकी नहीं रह जाएगा। अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखिए आपको अगर चैनल से थोड़ी सी भी हेल्प मिल रही है तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। साथ ही अपने जो फ्रेंड्स हैं उनको भी बोलें कि वो इस चैनल पे आए, उनको भी इससे हेल्प मिले अगर, तो वो भी इसको सब्सक्राइब करें। तो देखिए क्या है, if the area of a square with side x is equal to, देखिए side of the side of the square आपको गिवन है, side of the square is equal to x is equal to area of the triangle. तो यहां पर देखिए एरिया ऑफ the square क्या हो जाएगा, area of the square is equal to side square, ठीक है, which is equal to x square. ये तो हो गया आपके पास एरिया ऑफ स्क्वायर। उसके बाद देखिए is equal to area of the triangle whose base is x, ठीक है। तो देखिए आपको गिवन क्या है, एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, one by two base into altitude या फिर हाइट, ठीक है। तो यहां पर बेस आपको गिवन है कितना, x, तो one by two into x into a. The altitude of the triangle, आपको एल्टीट्यूड फाइंड करना है। So according to the question area of triangle is equal to area of square, ठीक है। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या है हमारे पास, one by two into x into a, और ये आपके पास क्या है, एक्स स्क्वायर। तो यहां से एल्टीट्यूड अपने फाइंड कर सकते हैं, x square into two divide by x, ठीक है। टू डिवाइड में था वहां मल्टीप्लाई में चला गया और ये यहाँ से डिवाइड में चला गया, एक्स से ये एक्स कट गया, तो यहाँ पर देखिए एल्टीट्यूड जो है आपके पास क्या आ गया टू एक्स, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एक्स स्क्वायर है तो एक पावर इसकी कट हो गई, तो एल्टीट्यूड आ गया आपके पास टू एक्स और आपके पास ऑप्शन सी है करेक्ट आंसर। इसी के साथ आपका chapter assessment स्टूडेंट खत्म हो गया। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you very much, have a nice day, bye bye.